Hello welcome back again to Facility Zone और आज हम शेयर करेंगे आपको एक और न्यू हाउस प्लान। ओके, इसके फ्रंट की बात करते हैं तो इसका फ्रंट है 43 फीट और इसकी जो डेप्थ है वो है 60 60 फीट। 43 बाई 60 का ये एक्चुअली प्लॉट है। ओके, इसमें जो हमारी रिक्वायरमेंट्स है वो है 2BHK set की, एक बेडरूम और ये दूसरा बेडरूम। बाकी जो इसके साथ साथ रिक्वायरमेंट्स है वो मैं आपको बताता चलूँगा। ठीक है, तो इसकी जो डिटेलिंग है वो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसमें हम एंट्रेंस की। ओके, जो इसका हमने मेन गेट दे रखा है वो दिया है राइट साइड में। Okay, like this right side में आ जाएगा हमारा मेन गेट। मेन गेट से हमने ये 12 फीट का जो है पैसेज दे रखा है। इसमें हमारी फुल्ली ओपन पार्किंग रहेगी। ठीक है, 12 बाई 60 का ये पूरी लेंथ है ऊपर तक, ये पूरी ओपन रहेगी। आप यहाँ पे बीच में पोर्च दे सकते हैं ताकि वो आपकी जो पार्किंग है वो कवर हो जाए, इतना आप पोर्च बना सकते हैं। ओके, देन अब बात करेंगे हम ड्राइंग रूम की। ड्राइंग रूम के लिए एक डोर दे रखा है हमने एंट्री से ही, ताकि जो गेस्ट आए वो उनके लिए फ्रंट में ही डोर है। ठीक है, और इस ड्राइंग रूम का जो साइज़ है वो चौदह बाई सोलह फीट है। चौदह फीट इस तरीके से लेंथ में और सोलह फीट इस तरीके से ये डेप्थ में। ठीक है, इसमें अरेंजमेंट कुछ आप इस तरीके से कर सकते हैं, यहाँ साइड में एल शेप में और इस कॉर्नर में भी आप एल शेप में कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी सेंटर टेबल्स आ जाएंगी। और इसी ड्राइंग रूम में से हमने एक डोर और दे रखा है जो आपको एक्सेस देता है लॉबी में। ओके, देन इससे आगे बढ़ते हैं तो जो हमारा मेन डोर रहेगा इसमें वो ये रहेगा। ठीक है, this will be our main door. और मेन डोर से सबसे पहले दे रखा है हमने स्टेयरकेस। ये जो आप यू शेप में देख रहे हैं ये हमारा स्टेयरकेस रहेगा। मान लीजिए आप अगर फर्स्ट फ्लोर को रेंट पे देना चाहते हैं तो इस मैप में कोई भी मसला नहीं है, आप यहाँ से डोर क्लोज करके रख सकते हैं और जो अदर फैमिली मेम्बर हैं, अदर जो रेंट के लिए आएगी फैमिली, तो यहाँ से वो इजीली एक्सेस कर सकती है। ठीक है, और ये वाला आपका पर्सनल लॉक रहेगा और यहाँ से आप जो है अपना घर को एक्सेस कर सकते हैं। ओके, एक पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा जो आपको लॉबी मिल जाती है वो है तेरह बाई उन्नीस फीट की ये लॉबी। इस लॉबी में आपको सोफाज के लिए सीटिंग एरिया मिल जाएगी और ये डाइनिंग टेबल मिल जाएगी। ओके, देन इसके बाद लॉबी से एक डोर दे रखा है और यहाँ से आपका कनेक्ट रहेगा मास्टर बेडरूम। इसका साइज चौदह बाई तेरह फीट रहेगा। ओके, इस मास्टर बेडरूम से एक दे रखी है हमने वार्डरोब और इसी से अटैच कर रखी है एक टॉयलेट, छः बाई सात फीट की टॉयलेट रहेगी। ओके, देन इससे आगे बढ़ते हैं और इसको थोड़ा सा हम जो है जूम कर लेते हैं लाइक दिस।
तो लॉबी से यहाँ पे हमारी जो है वॉश बेसिन आ जाएगी। देन इसके बाद ये वाला जो आप एरिया देख रहे हैं ये रहेगा सारा ओपन। ओपन रहेगा ये वेंटिलेशन के लिए, ताकि लॉबी में और बाथरूम और टॉयलेट में वेंटिलेशन बना रहे। देन यहाँ से एक डोर रहेगा आपके बाथिंग एरिया के लिए और छः बाई चार फीट का हमारे पे यहाँ पे बाथिंग एरिया रहेगा। ओके, देन ओपन से ही एक डब्ल्यू सी दे रखी है साढ़े तीन बाई तीन फीट की। यहाँ पर जो है आप इंग्लिश या हिंदी सीट लगा सकते हैं। देन स्टेयर के पीछे ही आपको ओपनिंग मिलेगी, यहाँ पे साढ़े आठ बाई साढ़े चार फीट की आपको पूजा स्पेस मिल जाएगी। देन इसके बाद ये हमारा बैक वाला बेडरूम है और तेरह बाई चौदह फीट में ये हमारा बेडरूम रहेगा। इसी बेडरूम से क्योंकि एज़ पर रिक्वायरमेंट हमें स्टोर अटैच करना है तो यहाँ पे हमने ढाई फीट का डोर दे करके पाँच बाई साढ़े आठ फीट का स्टोर अटैच कर दिया है। आप इसे फ्यूचर में चाहें तो बाथरूम भी बना सकते हैं। देन इसके बाद लास्ट रिक्वायरमेंट है किचन की। किचन का हमने यहाँ पे से डोर रखा है और दस बाई चौदह फीट की आपको ये किचन मिल जाएगी। इसमें जो स्लैब रहेगा वो लेफ़्ट वाली वॉल पर और बैक वाली वॉल पर रहेगा, ठीक है। और इसी से ही हमने अटैच कर रखा है एक स्टोर जिसका साइज़ पाँच बाई पाँच फीट है, ठीक है। देन अब बात करेंगे हम इसकी वेंटिलेशन की कि कहाँ कहाँ पर हमारे पास वेंटिलेशन है और कहाँ पर नहीं है। सबसे पहले ये मास्टर बेडरूम, क्योंकि ये हमारी फ्रंट वाली जो है पोर्शन है तो इसमें बेडरूम में जो विंडोज़ हैं, ड्राइंग रूम में जो विंडोज़ हैं, उन सभी में वेंटिलेशन फ्रंट से हो जाएगा। ओके, और इसके बाद जो हमारे इंटरनल स्पेसेस हैं like this toilet, lobby, bathroom, इसके लिए हमने ओपन जाल ओपन स्पेस दिया है शाफ्ट, लॉबी का वेंटिलेशन, बाथरूम का और इस टॉयलेट का वेंटिलेशन हो जाएगा। देन स्टेयर केस के लिए फ्रंट में ही विंडो है, तो ये तो पूरी जो स्ट्रिप है ओपन है, यहाँ पे कोई मसला नहीं है वेंटिलेशन का। और पीछे भी हमने ओपन छोड़ रखा है, तो इस वाले बेडरूम में, स्टोर में, किचन में, इन सभी में बैक साइड से और राइट साइड से वेंटिलेशन हो जाएगा। तो आपका अगर प्लॉट साइज़ बाई चांस यही है 43 बाई 60, आप इससे रेफरेंस लीजिए और आपके पास अगर प्लॉट डिफरेंट है तो आप अपने लिए फ्लोर प्लानिंग या डिज़ाइनिंग करा सकते हैं। एंड सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को ताकि जब भी हम अपनी नेक्स्ट वीडियो डालें आपके पास शो हो जाए। And thanks for watching Facility Zone. Take care, bye bye.